प्रश्न एक, निम्नांकित रिक्त स्थानों को भरिए। तो पहला, एक वर्ग में सममिति की रेखाएं होती हैं। तो तो पहले हम ये समझेंगे कि सममिति होता क्या है। तो सम यदि यह रे, यदि कोई रेखा आकृति को इस प्रकार विभाजित करे कि कल्पना से आकृति का रेखा एल के अनुकूल मोड़ने पर आकृति का आधा बायां भाग तथा आधा दायां भाग एक दूसरे से पूर्णतया सन्निपाती हो। ठीक है, जैसे देखिए यहाँ पे एक आकृति दिया हुआ है, तो ये जो रेखा है बीच में जो दिया है, ये दोनों अगर इसको देखिए इधर हो गया बायां भाग, इधर हो गया दायां भाग, तो दोनों तरफ एक जैसा दिख रहा है। अगर यहाँ इसको मोड़ा जाए, ठीक है, तो दोनों क्या होगा, एक दूसरे पे सन्निपाती हो जाएगा, ठीक है, यानी मिल जाएगा। ये कोना देखिए यहाँ पे आ जाएगा इस पे, ठीक है, यानी इस तरफ का भाग, यानी इस तरफ का भाग और इस तरफ का भाग दोनों एक जैसा है, ठीक है, कोई दोनों एकदम बिल्कुल एक ही जैसा है। तो इस रेखा को क्या कहेंगे, सममिति की रेखा कहेंगे। इस रेखा को जो बीच में ऐसा विभाजित कर रहा है कि दायां भाग और बायां भाग, ठीक है, बिल्कुल एक जैसा हो, तो तो इस रेखा को क्या कहेंगे, सममिति की रेखा कहेंगे। तो प्रश्न में कह रहा है कि एक वर्ग में सममिति की रेखाएं कितना होती हैं। तो देखिए वो, वो वर्ग में, एक वर्ग में एक रेखा, दो, तीन और चार, एक वर्ग में चार सममिति की रेखाएं होती हैं। देखिए एक रेखा हो गया, दो, तीन और एक चार, ठीक है। यानी देखिए अगर हम इसको इसको देख रहे हैं तो इधर वाला भाग और इधर वाला भाग दोनों एक जैसा एक जैसा है, ठीक है। अगर देखिए इस इस तरफ से देखिए इधर वाला भाग और इधर वाला भाग एक जैसा है बिल्कुल। अभी इस रेखा को देख अगर हम देखें तो इस तरफ का भाग और इस तरफ का भाग भी एक जैसा है। उसी तरह देखिए इसको अगर सममिति की रेखा माने तो इस तरफ का भाग और इस तरफ का भाग बिल्कुल एक जैसा है। तो एक वर्ग में चार सममिति की रेखाएं होती हैं, ठीक है। तो वर्ग में क्या होता है, चारों भुजा बराबर, ठीक है, इसीलिए देखिए एक वर्ग में चार सममिति की रेखाएं होती हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे चार, एक वर्ग में चार सममिति की रेखाएं होती हैं। एक समबाहु त्रिभुज में, तो एक समबाहु त्रिभुज में तीन, समबाहु त्रिभुज किसको कहते हैं? जिसका तीनों भुजा बराबर हो, जिस त्रिभुज में तीनों भुजा क्या हो, बराबर हो, उसको समबाहु त्रिभुज कहते हैं। तो देखिए समबाहु त्रिभुज में तीन सममिति की रेखाएं होती हैं। अगर हम इसको देखते हैं तो देखिए इस तरफ का भाग और इस तरफ का भाग भाग बिल्कुल एक जैसा है। अगर इसको देखें तो इस तरफ का भाग और इस तरफ का भाग एक जैसा है। अगर इसको देखें तो इस तरफ का भाग और इस तरफ का भाग एक जैसा लग रहा है, ठीक है। तो एक समबाहु त्रिभुज में तीन सममिति की रेखाएं होती है। एक समचतुर्भुज में कितना होता है? दो। समचतुर्भुज में दो सममिति की रेखाएं होती हैं, यहाँ पे दो भरेंगे तो एक समचतुर्भुज के दो सममिति की रेखाएं होती हैं। देखिए ये समचतुर्भुज है और ये हो गया इसका दो सममिति की रेखाएं, एक इधर से और एक इधर से, ठीक है। चार, प्रश्न एक का चार, एक वृत्त में, एक वृत्त में क्या होता है? असंख्य सममिति की रेखाएं होती हैं। तो एक वृत्त में, इसका उत्तर देखिए हम इधर लिख दे रहे हैं, यहाँ पे जगह कम है, असंख्य। ये कैसे हो रहा है असंख्य? तो एक वृत्त में असंख्य सममिति की रेखाएं कैसे हो रहा है? तो देखिए एक वृत्त किसी भी व्यास के सापेक्ष सब सममित है। तो देखिए इस, ये क्या है, यानी व्यास, यानी इसके केंद्र से जो भी रेखा गुजरेगा इसके साथ वह सापेक्ष सममित होगा। देखिए अगर मान लीजिए इस तरह से रेखा बनाए तो इस तरफ का भाग और इस तरफ का भाग एक जैसा है, उसी तरह से यहाँ से थोड़ा सा दूर इस तरह से बनाए, देखिए यहाँ से इस तरह से बनाए तो इसका अनंत होगा, ठीक है। बस केंद्र से गुजरना चाहिए, रेखा जो है केंद्र से ही गुजरना चाहिए, तो अनंत इस तरह का हम रेखा इसके खींच सकते हैं, ठीक है। तो एक वृत्त में असंख्य सममिति की रेखाएं होती है। एक अर्धवृत्त में, तो एक अर्धवृत्त में एक, यहाँ पे एक लिखेंगे, क्या लिखेंगे? एक। एक अर्धवृत्त में एक सममिति की रेखा रेखा होती है। जैसे देखिए यहाँ पे एक अर्धवृत्त ए सी बी, एक अर्धवृत्त ए सी बी में केवल एक सममिति की रेखा होती है जो कि व्यास ए बी का लंब समद्विखंडक है। तो ये अर्धवृत्त बना हुआ है, देखिए, तो बस एक ही सममिति की रेखा होगा। देखिए ये जो है रेखा, ये सममिति की रेखा है, तो इस तरफ का भाग और इस तरफ का भाग देखिए दोनों तरफ एक जैसा है, तो बस एक ही रेखा होगा इसमें, क्योंकि और कहीं भी अगर बनाएंगे तो फिर दायां और बायां भाग बराबर नहीं होगा, ठीक है।
तो तो व्यास ए बी, यहाँ पे व्यास ए बी है, व्यास क्या है, ए बी है, और ये जो सममिति की रेखा है वो व्यास ए बी का लंब समद्विखंडक है, यानी लंब है उस पे ए बी पे, ठीक है, और समद्विखंडक यानी ए बी को दो भागों में बांट भी रहा है, ठीक है। तो अर्धवृत्त ए सी बी में केवल एक सममिति की रेखा होती है। तो ये याद रखना है कि अर्धवृत्त में एक अर्धवृत्त में एक सममिति की रेखा होती है। एक आयत में, तो एक आयत में दो, यहाँ पे दो लिख देंगे, एक आयत में दो सममिति की रेखाएं होती है। तो आयत देखिए, एक आयत में सममिति की रेखाएं दो होती हैं, तो ये आयत दिया हुआ है, तो एक देखिए इस तरफ से और एक एक हो गया लंबाई के समानांतर समिति की रेखा और एक हो गया चौड़ाई के समानांतर समिति की रेखा, ठीक है। तो देखिए इस तरफ अगर माने तो नीचे वाला भाग और ऊपर ऊपर वाला भाग दोनों एक जैसा है। अगर इसको देखें तो दायां भाग, बायां भाग और दायां भाग एक जैसा है, तो यानी एक आयत में दो समिति की रेखा रेखाएं होती हैं। प्रश्न दो, निम्नलिखित में सत्य कथन को सत्य और असत्य कथन को असत्य दर्शाइए। एक वृत्त में सिर्फ एक समिति की रेखा होती है, तो ये तो असत्य है क्योंकि एक वृत्त में अनंत समिति की रेखाएं होती हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे अ, ये असत्य है। अंग्रेजी वर्णमाला अक्षर एल एक सममित आकृति है, तो एल देखिए अंग्रेजी वर्णमाला अक्षर एल, तो एल एल है, ये अंग्रेजी का अक्षर है एल। तो इसको इसको देखिए सममित आकृति है, यानी सममित आकृति मतलब जिसका कि सममिति की रेखाएं होती हैं। तो इसमें देखिए इसको अगर किसी भी तरफ से दायां और बायां भाग बराबर नहीं होगा इसका, अगर मान लीजिए इस तरफ करें तो देखिए ऊपर वाला भाग और नीचे वाला भाग में बहुत अंतर है, ठीक है। तो एल जो है एक सममित आकृति नहीं है क्योंकि इसका कोई सममित की सममिति की रेखाएं नहीं होती हैं। जैसे मान लीजिए अगर हम इसको यहाँ से विभाजित इस तरह समिति की रेखाएं बनाएं तो इस तरफ का भाग और इस तरफ का भाग एक जैसा नहीं है, ठीक है। तो यानी एल जो है सममित आकृति नहीं है, तो इसका भी लिखेंगे अ, यानी असत्य है। असमान, तीसरा, असमान विकर्ण वाले एक समानांतर चतुर्भुज एक सममित आकृति है, तो ये भी असत्य बोल रहा है, ठीक है, ये भी असत्य कथन है। असमान विकर्ण वाले एक समानांतर चतुर्भुज एक सममित आकृति नहीं है।
प्रश्न चार में एक समचतुर्भुज के दोनों विकर्णों में प्रत्येक एक सममिति की रेखा है। तो एक समचतुर्भुज के दोनों विकर्णों में प्रत्येक एक सममिति की रेखा है। तो देखिए समचतुर्भुज में दो सममिति, ये दोनों विकर्ण ही है, देखिए विकर्ण ही है जो सममिति की रेखा है, ठीक है। तो समचतुर्भुज के दोनों विकर्णों में प्रत्येक एक सममिति की रेखा, ये सत्य है, तो स लिखेंगे यहाँ पे, ठीक है। आयत के दोनों विकर्णों में प्रत्येक एक सममिति की रेखा है, ये असत्य है, क्योंकि आयत में विकर्ण समिति की रेखा नहीं है। जैसे देखिए विकर्ण तो इस तरह बनेगा आयत का और इस तरह, तो ये समिति की रेखा नहीं है, यहाँ पे देखिए अलग है। तो एक आयत में आयत के दोनों विकर्णों में प्रत्येक एक सममिति की रेखा है, ये असत्य है। नीचे दी गई अंग्रेजी वर्णमाला के अक्षरों में सममिति अक्षरों को चुनिए। तो देखिए यहाँ पे जो सममित अक्षर है उसको चुनना है। तो डब्लू, डब्लू देखिए सममित अक्षर है, क्योंकि अगर हम इस तरह से इसको समिति की रेखा बनाएं तो बायां भाग और दायां भाग क्या है, बराबर है, एक जैसा है। देखिए यहाँ से अगर इस तरह हम इसको बांट दें, ये समिति की रेखा इस तरह बनाएं तो इधर वाला भाग देखिए बायां भाग और दायां भाग क्या है, सममित है, तो ए हो गया एक। बी में भी देखिए इस तरफ अगर बनाएं रेखा तो बायां भाग और दायां भाग बराबर होगा, चाहे इस तरफ रेखा बनाएं समिति की रेखा तो ऊपर वाला भाग और नीचे वाला भाग बराबर है, तो बी हो गया, यानी ए बी सी। सी में भी देखिए समिति की रेखा बन सकता है इस तरह से, दायां भाग और बायां भाग बराबर है, ठीक है। इस तरह से देखिए अगर हम यहाँ पे एक रेखा बनाएं तो ए भी क्या है, सममित अक्षर है, ओ भी सममित अक्षर है, डब्ल्यू भी सममित अक्षर है। ई नहीं होगा क्योंकि अगर सममित की रेखा बनाएंगे तो दायां भाग बायां भाग में यहाँ पे अंतर हो जाएगा, ठीक है, तो ये नहीं है। सी, सी हो सकता है, देखिए अगर इस तरह से सममिति की रेखा बनाएं तो ऊपर वाला भाग और नीचे वाला भाग बराबर है, यानी एक जैसा है, तो ये भी हो गया, यानी ए बी सी ई। इसमें भी देखिए सममिति की रेखा बन सकता है इस तरह से, तो दायां भाग बायां भाग बराबर होगा, तो एफ भी हो गया। एन नहीं होगा क्योंकि अगर हम इस तरह बनाएं तो इधर वाला भाग और बायां भाग और दायां वाला भाग एक जैसा नहीं होगा, अगर इस तरह भी बनाएं तो भी ऊपर वाला भाग और नीचे वाला भाग एक जैसा नहीं होगा, तो जी नहीं होगा, ठीक है। जेड भी नहीं होगा क्योंकि देखिए इस तरफ अगर इस तरह भी ये किधर से भी रेखा बनाएंगे तो मान लीजिए इस तरह बनाएं तो ऊपर वाला भाग और नीचे वाला भाग एक जैसा नहीं होगा, अगर इस तरह बनाएं तो बायां भाग दायां भाग एक जैसा नहीं होगा, तो ये भी सममित अक्षर नहीं है।
बाई देखिए होगा, क्योंकि अगर इस तरह से हम सममिति की रेखा बनाएं तो बायां भाग दायां भाग एक जैसा होगा, ठीक है। तो आई एस में देखिए एस एक जैसा आकृति एक जैसा नहीं होगा बायां दायां भाग। अगर हम इस तरह से एक रेखा बनाएं तो देखिए बायां भाग अलग दायां भाग अलग, अगर इस तरह से बनाएं तो ऊपर वाला भाग अलग नीचे वाला भाग अलग, तो ये भी नहीं होगा। तो सममित अक्षर कौन कौन है, डब्लू है, ओ है, ए है, सी है, भी है और बाई है, ठीक है। इसका उत्तर क्या क्या हो जाएगा, देखिए हम लिख दे रहे हैं। तो W O A C V Y, तो A B W O A V नहीं नहीं W O A C V और बाई, तो A B C E F और आई, ठीक है। तो सममिति का अक्षर इतना है, देखिए W O A C V Y इसमें तो सममित अक्षर को चुनना है तो कौन कौन होगा, तो ए लिखेंगे, बी लिखेंगे, सी लिखेंगे, ई लिखेंगे, एफ और आई, ठीक है। तो ए में कौन है, डब्लू, तो इसका उत्तर देंगे हम, देखिए इसका उत्तर इस तरह से कॉपी में लिखेंगे, सममित सममित अक्षर है डब्लू ओ ए, कॉमा दे देंगे, सी भी और बाई, ठीक है। तो सममित अक्षर इसमें कौन कौन है, तो W O A C V Y, बाकी सब असममित अक्षर है। प्रश्न चार, नीचे दी हुई आकृतियों में सममित आकृतियों को चुनिए। तो यहाँ पे देखिए कौन सा सममित आकृति है उसको चुनना है। तो देखिए ए में ये सममित आकृति है, क्योंकि अगर हम इस तरह से सममिति की रेखा बनाएं तो देखिए बायां भाग दायां भाग एक जैसा दिख रहा है, तो एक ये हो गया। ये भी देखिए सममित आकृति है, क्योंकि अगर इस तरह से सममिति की रेखा बनाएं तो बायां भाग दायां भाग एक जैसा है, तो ये भी हो गया। सी भी सममिति की रेखा बनाएंगे तो देखिए बायां भाग और दायां भाग एक जैसा है, तो ये भी सममित आकृति है।
ये नहीं होगा, ठीक है, ये सममित सममित आकृति नहीं है, ठीक है, तो इसको नहीं टिक लगाना है। ई में देखिए, ई ई भी सममित आकृति है, क्योंकि अगर इस तरह से सममिति की रेखा बनाएं तो बायां भाग दायां भाग बिल्कुल एक जैसा है। एफ भी सममित आकृति है, क्योंकि अगर हम बीच से इस तरह से बीच से इस तरह से बनाएं तो बायां भाग दायां भाग एक जैसा है। जी भी देखिए सममित आकृति है, क्योंकि इस तरह से अगर हम बनाएं सममिति की रेखा तो बायां भाग दायां भाग एक जैसा है, ठीक है। तो A B C E F G, H नहीं होगा, क्योंकि देखिए अगर इस तरह से सममिति की रेखा बनाएं बीच से तो दायां भाग और बायां भाग में अलग अलग है। देखिए यहाँ पे इस तरह अलग हो जा रहा है इधर, ठीक है, तो ये नहीं होगा। तो कौन कौन इसका उत्तर हो जाएगा, A B C E F G. तो इसका उत्तर क्या क्या लिख देंगे, देखिए इसका उत्तर लिख देंगे A B comma C E F G, A B C E F G. तो इस तरह प्रश्न चार तक हल कर लेंगे। तो अब आप समझ चुके हैं कि कैसे समिति की रेखा खींचा जाता है, ठीक है। तो प्रश्न पाँच में कह रहा है निम्नांकित चित्रों में सभी संभावित सममित रेखा खींचे। तो अब आप इसको आपको खुद से करना है, ठीक है। इसको कॉपी में बना करके सभी संभावित सममित रेखा को खींच देना है, ठीक है। तो ये देखिए समद्विबाहु त्रिभुज दिया हुआ है, दोनों भुजा बराबर है, यहाँ पे बराबर का चिन्ह है। ये क्या है, आयत है, ये अर्धवृत्त है, ये समबाहु त्रिभुज है, तीनों भुजा बराबर है इसमें। ये वर्ग है, चारों भुजा बराबर है, और ये अर्धवृत्त है, ठीक है। तो इसको आपको खुद से आप बना लेना है, बहुत ही आसान है। अब आप समझ चुके हैं कि कैसे होगा। प्रश्न छः, तो निम्नांकित चित्रों को ग्राफ पेपर पर उतार कर चित्र को पूरा करें ताकि चित्र रेखा एल के प्रति सममित हो। तो देखिए इसको ग्राफ पेपर पे उतार लेना है चित्र को, और बिल्कुल जैसे इस तरह बना हुआ है, ये देखिए ये है सममिति की रेखा जो तीर जैसा बना हुआ है, तो इसी के जैसा चित्र इधर बना देना है इस तरफ, ठीक है। तो दोनों तरफ सममित हो जाएगा, ठीक है, सममित आकृति बन जाएगा। इसको भी देखिए जिस तरफ जिस तरह दायां भाग है उसी तरफ बायां भाग बनाना है, और जिस तरफ बायां भाग है उसी तरफ दायां, उसी जैसा दायां भाग बना देना है, ठीक है। यहाँ पे भी जिस तरह ऊपर का भाग है उसी तरह नीचे का भाग भी बना देना है यहाँ पे, ठीक है। तो ये सब आप ये सब अब आप लोग आसानी से बना लेंगे, हमें मालूम है।